Hello everyone, welcome to special study with Ram में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। एक ब्रेक ब्रेकिंग अपडेट निकल कर आ रही है मध्य प्रदेश अतिथि शिक्षक भर्ती 2024 को लेकर। क्या दोस्तों, मध्य प्रदेश अतिथि शिक्षक का जो नियमावली जारी की गई है विभागीय परीक्षा को लेकर, जो दोस्तों इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है, जो डी डीपीआई का आदेश है, और इसके लिए दोस्तों सीएम ने एक नई रणनीति बनाई है, नीति प्रक्रिया बना दी गई है विभागीय परीक्षा को लेकर। तो दोस्तों फुल अपडेट इस वीडियो में आपके साथ शेयर किया जाएगा। विभागीय परीक्षा से लेकर जो पांच बड़ी मांगे थीं उन सारी मांगों के बारे में विस्तार से शेयर किया जाएगा। आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर से जरूर देखिएगा। ऑल ओवर इंडिया लेवल से जितने भी एमपी गेस्ट टीचर्स का जो विभागीय परीक्षा की मांग कर रहे थे, फाइनली उसके लिए भी नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। साथ साथ में दोस्तों जो अंकों को लेकर नीति बनाना था उससे जुड़ा हुआ भी नोटिफिकेशन शेयर किया जाएगा। और डीपीआई का क्या आदेश है और क्या प्रक्रिया बनाई जा रही है, सारी लेटेस्ट अपडेट एक ही वीडियो में आपके साथ शेयर किया जाएगा। फटाफट देख लेते हैं दोस्तों क्या नोटिफिकेशन में जारी किया गया है जो सरकार चाहती है, और साथ साथ में क्या इसका प्रशासन इसके लिए क्या कार्रवाई करेगा। रिपोर्ट के मुताबिक देख लेते हैं दोस्तों, जो अतिथि शिक्षकों की पांच बड़ी मांगे कल जारी की गई हैं भोपाल में। तो पहला जो दोस्तों गाइडलाइन के अनुसार जारी किया गया, अतिथि शिक्षकों स्कोर कार्ड में प्रत्येक सत्र के आधार पर 10 अंक अधिकतम 100 अंक सभी वर्गों में शामिल करें। अनुभव के आधार पर नीति बनाकर अतिथि शिक्षकों को 12 माह का सेवा काल और पद स्थायी करें। इनके अलावा दोस्तों बात करें, जितने भी रिजल्ट 30% से कम परीक्षा परिणाम वाले अतिथि शिक्षक हों उनको एक और नया मौका दिया जाना चाहिए। गुरुजियों की तरह अलग से विभागीय पात्रता परीक्षा लेकर नियुक्त की जाए और अतिथि शिक्षक भर्ती में वार्षिक अनुबंध सत्र 2024-25 से लागू किया जाए। तो ये पांच बड़ी डिमांड हैं दोस्तों अतिथि शिक्षकों को लेकर। देखना है दोस्तों सरकार कहाँ तक मानती है इन पांच बड़ी मांगों तक। कल जो अपडेट आई है अतिथि शिक्षक को लेकर दोस्तों, तो शिक्षा मंत्री ने कहा है कि उनकी जो अभी पीरियोडिक डिमांड है वो तुरंत ही कर दी जाएंगी और जो बड़ी-बड़ी डिमांडें हैं उनमें अभी टाइम लगेगा, नीति बनाना पड़ेगा उनके, इसके आधार पर उनको नियमित किया जाएगा।